Hello friends, welcome back in Agri Mantra channel. Today we are discussing about agriculture current affairs which are most useful for upcoming agricultural competitive exams. Friends, आज हम बात करेंगे 23 और 24 अगस्त 2020 के इम्पोर्टेंट agriculture current affairs जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन, अगर आप agri mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ सकते हैं। वहां पर आपको latest agriculture current affair dose, PDF notes और इम्पोर्टेंट वीडियोस के लिंक अवेलेबल होते रहते हैं। आज के सेशन में बात करेंगे three most important agriculture current affairs, जिसमें पहली हेडलाइन है the kharif season PMFBY Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana sees sharp fall in farmers covered sums insure. तो यहाँ पे बात हो रही है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो स्कीम थी जो कि पूरे नेशन पे लागू है, उसमें कुछ स्टेट हैं जिन्होंने बॉयकॉट किया है, उसको सस्पेंड किया है अपनी स्टेट से, जिसके कारण बहुत कम फार्मर्स ने अपनी क्रॉप का इंश्योरेंस इस स्कीम के अंडर कराया है इस खरीफ सीजन में। तो जानेंगे इसके बारे में डिटेल में कौन-कौन सी स्टेट हैं जो आउट हो गई हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से, ये भी हम जानेंगे। आगे बात करेंगे second important current affair, paddy headed for record acreage in this season. तो पैडी का जो शोइंग है इस बार रिकॉर्ड शोइंग हुआ है। अगर हम पिछले ईयर से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी इंक्रीज हुआ है परसेंटेज एरिया में भी। तो यहाँ पर देखेंगे कितना एनहेंसमेंट हुआ है पिछले कंपेयर में, ठीक है। आगे बात करेंगे आने वाली स्लाइड्स में। Third important current affair, chief minister Yogi Adityanath launched a NABARD project for development of terracotta artisan in two blocks of Gorakhpur. तो यहाँ पे बात हो रही है यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने एक NABARD का प्रोजेक्ट लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में, जो कि डेवलप करेगा टेराकोटा आर्टिसंस को। तो जानेंगे इसके बारे में टेराकोटा क्या होता है, इससे क्या-क्या यूजफुल चीज़ें बनती हैं और ये जो प्रोजेक्ट है इससे क्या-क्या हेल्प मिलेगी वहाँ के आर्टिसंस को, और इससे रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन होंगी वो आने वाली स्लाइड्स में हम कवर करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे तो यहाँ पर है दिस खरीफ सीजन। तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का जो ग्राफ है वो इस बार डाउन है, इसमें काफ़ी कम फार्मर्स ने इस बार अपनी क्रॉप को इंश्योर कराया। तो जानेंगे इसके बारे में। यहाँ पर है cover for farmers drop sharply as many state opt out of Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana. तो इस सीजन में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से कई स्टेट आउट हो गए हैं, ठीक है, जिसके कारण जो ओवरऑल इंश्योरेंस हुआ है इस स्कीम के अंडर में वो काफ़ी कम हुआ है। आगे बोला है despite the centre introducing many changes the scheme remains unpalatable. तो यहाँ पे बात हो रही है कि इतने चेंजेस हुए इस स्कीम में फरवरी 2020 में, उसके बावजूद, ठीक है, जो स्कीम है वो अब भी कैसी है, अरुचिकर है। अनपैलेटेबल मतलब होता है रुचि ना होना। अब भी फार्मर्स की रुचि नहीं है इस स्कीम में और कारण है कि इसका जो प्रीमियम है वो काफ़ी हाई है, जो कि 2% और 1%, जैसा कि आपको पता है 1.5%, 2% और 5% का यहाँ पर प्रीमियम पे करना पड़ता है। आगे जानेंगे इसके बारे में डिटेल में। आगे यहाँ पर बोला है several farmers across the country will go without insurance protection. तो यहाँ पर बहुत फार्मर ऐसे हैं इस बार इस कंट्री में कि इस सीजन में बिना किसी इंश्योरेंस प्रोटेक्शन के अपनी क्रॉप को ग्रो कर रहे हैं इस खरीफ सीजन में, ठीक है। आगे यहाँ पर बोला गया है इसी कारण से शार्प ड्रॉप देखने को मिला है कवरेज में अंडर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। अब बात करेंगे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना क्या है, तो ये 18 फरवरी 2016 को लॉन्च की गई। ये लॉन्च की हमारे प्रेजेंट के पीएम नरेंद्र मोदी जी ने। इसकी जो मिनिस्ट्री है किसके अंडर में आती है, ये ministry of agriculture and farmer welfare. इसमें तीन टाइप की क्रॉप्स कंसीडर करते हैं और उन तीनों क्रॉप पे अलग-अलग प्रीमियम पे करना होता है। अगर बात करेंगे खरीफ क्रॉप की तो यहाँ पर 2% प्रीमियम पे करना होता है। अगर बात करेंगे रबी क्रॉप की तो 1.5% पे करना होता है। अगर बात करेंगे annual commercial and horticulture crop की तो 5% प्रीमियम पे करना पड़ता है। ये जो हाई प्रीमियम है जो फार्मर्स को पे करना पड़ता है, यही कारण है कि जो फार्मर्स हैं वो यहाँ पर आउट हो रहे हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से और वो चाहते हैं कि बिना किसी इंश्योरेंस के ही हम इस बार क्रॉप को करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे फ्यूचर में नुकसान ये हो सकता है कि बाई चांस अगर फसल 100% डेड हो गई, डिस्ट्रॉय हो गई ड्यू टू फ्लड और रेन, तब उस किसान का क्या होगा। ये सेंटर गवर्नमेंट की परेशानी बनी हुई है, उनको प्रॉब्लम नहीं है। अगर वो इस योजना से बाहर रहना चाहते हैं तो रह सकते हैं, लेकिन नुकसान यही है कि अगर उनकी 100% फसल ख़राब होती है किसी भी कारण से तो उनको फार्मर्स को कोई भी प्रॉफिट वहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है। आगे यहाँ पे बोला गया है in Kharif 2020 the total number of farmers covered under this government sponsored scheme was 1.28 crore. तो यहाँ पे बात हो रही है कि इस खरीफ सीजन 2020 में 1.28 करोड़ फार्मर्स ने अपनी क्रॉप का इंश्योरेंस कराया है, जो कि लगभग 32% डाउन है पिछले ईयर के कंपेयर में, ठीक है। खरीफ 2019 के कंपेयर में बात करेंगे तो 32% कम लोगों ने इस बार, कम फार्मर्स ने अपनी क्रॉप का इंश्योरेंस प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में कराया है। आगे बोला गया है एरिया इंश्योरेंस की बात करेंगे तो यहाँ पर 189 लाख हेक्टेयर एरिया इंश्योर्ड हुआ है, जो कि पिछले ईयर में कितना था, 288 लाख हेक्टेयर। तो यहाँ पर एरिया कवरेज में भी काफ़ी कमी आई है इस इंश्योरेंस के अंडर में। टोटल प्रीमियम कलेक्शन की बात करेंगे तो यहाँ पर इंश्योरेंस के द्वारा जो इंश्योरेंस हुए हैं उससे 13,000 करोड़ लगभग यहाँ पे इंश्योरेंस के थ्रू पैसा कलेक्ट हुआ है, जिसमें से एक हज़ार छः सौ तैंतालीस करोड़ फार्मर्स का है एज ए प्रीमियम जो पे करते हैं, लेकिन वो भी 26% कम है। अगर पिछले ईयर में हम अगर इंश्योरेंस की बात करेंगे और फार्मर के शेयर को जोड़ेंगे तो उससे 26% इस बार कम पैसा कलेक्ट हुआ है इस स्कीम के अंडर में। तो आप देख सकते हैं कि कितना शार्प फॉल देखने को मिला है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में आफ्टर कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। ठीक है, एक कारण ये भी है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण किसानों के पास पैसा नहीं है, ठीक है, और वो एक भी पैसा ऐसा खर्च नहीं करना चाहते हैं जो कि उनकी जेब से जाए। अगर होगा तभी तो खर्च करेंगे, उनके पास नहीं है, इसीलिए वो चाहते हैं कि बिना किसी इंश्योरेंस प्रोटेक्शन के इस खरीफ सीजन में वो क्रॉप करेंगे। आगे यहाँ पे बोला गया है Andhra Pradesh, Bihar and West Bengal had already opted out of it. तो यहाँ पे तीन स्टेट ऐसे हैं जो ऑलरेडी आउट हो चुके हैं इस स्कीम को, उन्होंने सस्पेंड कर दिया है अपनी अपनी स्टेट में, जिनका नाम है आंध्र प्रदेश, बिहार और वेस्ट बंगाल। और इस लाइन में कौन-कौन से स्टेट हैं जो इस स्कीम में पार्टिसिपेट करने से बच रहे हैं, वो हैं गुजरात, यूपी, झारखंड और तेलंगाना। ये भी चाहते हैं कि हम इस स्कीम में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे इस सीजन में, फ्यूचर में कर सकते हैं, लेकिन इस बार का जो उनका डिसीजन है वो यही है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को वो सस्पेंड करेंगे अपनी अपनी स्टेट से। आगे यहाँ पे बोला गया है many state are announcing an assistance scheme for farmers. और जैसा कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को उन्होंने बाहर किया है अपनी स्टेट से, इसके लिए स्टेट गवर्नमेंट ने कुछ ऑल्टरनेटिव स्कीम लॉन्च की है अपने फार्मर्स के लिए। जैसे अगर बात करेंगे गुजरात की, तो उन्होंने लॉन्च की थी मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना, जो कि फुली स्टेट फंडेड स्कीम है। और इसका एडवांटेज ये है कि फार्मर को कोई भी प्रीमियम पे नहीं करना है, ठीक है, जीरो परसेंट प्रीमियम पे अपनी फसल का इंश्योरेंस करा सकता है। दूसरा इंपॉर्टेंट एडवांटेज है कि उसको रजिस्ट्रेशन की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। किसी भी किसान की अगर फसल खराब होगी तो उसको बेनिफिशियरी माना जाएगा इस योजना का और उसको जो भी लाभ दिया जाता है वो उसको लाभ मिलेगा। अब यहाँ पे बात आती है कि कितना बेनिफिट मिलेगा, तो यहाँ पर अगर किसान की फसल 60% से कम खराब होती है तो उसको बीस हज़ार रुपये पर हेक्टेयर के अकॉर्डिंग यहाँ पर कंपनसेशन दिया जाएगा, ठीक है। अगर क्रॉप जो है 60% से ज़्यादा खराब होती है तो 25,000 पर हेक्टेयर के अकॉर्डिंग यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से हेल्प मिलेगी। और ये केवल 4 हेक्टेयर तक लागू है, मतलब किसान की 4 हेक्टेयर ज़मीन तक का पैसा वो देंगे। इसका मतलब है किसान को मैक्सिमम 1 लाख रुपए मिल सकता है अपनी लैंड के लिए। अगर उसकी 4 हेक्टेयर लैंड खराब होती है सिक्स सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा, तो वहाँ पर 1 लाख रुपए तक का गवर्नमेंट की तरफ से एक तरह की सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाएगी। इतना आपको पता रखना है इस इंपॉर्टेंट current affairs से। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना क्या है और कौन-कौन से स्टेट आउट हुए हैं इस स्कीम से। तो सारी चीज़ें हमने इस स्कीम में, इस क्वेश्चन में और इस करंट अफेयर में जान ली, ठीक है। आगे चलते हैं, उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना ताकि सभी स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच सके।
आगे बात करेंगे एक और important current affair, paddy headed for record acreage in this season. तो यहाँ पर पैडी का रिकॉर्ड शोइंग हुआ है इस सीजन में, तो जानेंगे इसके बारे में डिटेल में। यहाँ पे बात हो रही है a six percent increase in monsoon rainfall has pushed up kharif sowing. तो यहाँ पे बात हो रही है कि इस बार का जो मानसून रेनफॉल है वो छः परसेंट से इंक्रीज हुआ है अगर हम कंपेयर करेंगे पिछले ईयर से। यही कारण है एट पॉइंट सिक्स परसेंट यहाँ पे खरीफ सोइंग बढ़ी है कंपेयर करेंगे पिछले साल के इसी वीक से, ठीक है। पिछले साल में इस वीक तक जितना, अ, खरीफ सोइंग हुआ था उससे एट पॉइंट सिक्स परसेंट ज़्यादा इस बार खरीफ सोइंग हुआ है और इसका कारण है कि इस बार मानसून अच्छा रहा है जो कि सिक्स परसेंट ज़्यादा रहा है पिछले ईयर के कंपेयर में। आगे यहाँ पर बोला है इसके साथ साथ पैडी ने सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड एक्रिएज हासिल किया है प्लांटिंग में, मतलब है कि सबसे ज़्यादा प्लांटिंग हुई है पैडी की इस साल। तो जानेंगे कितनी प्लांटिंग हुई है। ये जो डेटा है वो रिलीज़ किया है एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने, जो कि बताती है कि कंप्लीटली वन थाउजेंड सिक्सटी थ्री लाख हेक्टेयर एरिया शोइंग हुआ है, ठीक है। मतलब है क्रॉप की जो शोइंग हुई है इस साल वो हुई है एक हज़ार तिरसठ लाख हेक्टेयर। कंपेयर करेंगे पिछले साल से तो पिछले साल का था नाइन हंड्रेड सेवेंटी नाइन लाख हेक्टेयर, जो कि इसी सीजन में अगर बात करेंगे तो ये जो डेटा है वो पिछले सीजन का था, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस का यही सीजन, और ये जो डेटा है वो दो हज़ार बीस का ये सीजन चल रहा है, ठीक है। इसके कंपेरिजन यहाँ पे निकाला गया है तो यहाँ पर एक हज़ार तिरसठ लाख हेक्टेयर प्लांटिंग हुई है टोटल खरीफ खरीफ क्रॉप्स की, ठीक है। आगे यहाँ पे बोला गया the total area under paddy so far is three hundred seventy eight lakh hectare. Total area जो है वो पैडी के अंडर अभी तक जो सोइंग हुई है, प्लांटिंग हुई है, वो हुई है तीन सौ अठहत्तर लाख हेक्टेयर, जो कि लगभग बारह परसेंट ज़्यादा है पिछले ईयर के शोइंग से। तो पिछले ईयर में जो प्लांटिंग हुई थी वो कितनी थी, थ्री हंड्रेड थर्टी नाइन लाख हेक्टेयर, जो कि पिछले टाइम की बात यहाँ पे कर रहे हैं। तो पिछले ईयर से ट्वेल्व परसेंट ज़्यादा प्लांटिंग हुई है पैडी की, ये यहाँ पे बात की गई है। आगे यहाँ पे जो थ्री मेजर पल्सेज हैं, अरहर, उड़द और मूंग, इनकी भी हायर एक्रेज देखी गई है पिछले साल के कंपेयर में, तो इनका भी जो प्रोडक्शन है वो अच्छा आने वाला है इस सीजन में, इस साल में। और आगे ये भी बोला गया है ऑयल सीड की जो प्लांटिंग है वो भी एंड हो चुकी है लगभग, और यहाँ पर रजिस्टर्ड किया गया लगभग चौदह परसेंट इंक्रीमेंट देखने को मिला है पिछले ईयर के कंपेयर में। तो ऑयल सीड का भी इस बार अच्छा प्रोडक्शन देखने को मिलेगा इंडिया में। तो लगभग यहाँ पे वन हंड्रेड नाइन्टी वन लाख हेक्टेयर एरिया जो है वो कवर हुआ है ऑयल सीड क्रॉप से। आगे यहाँ बोला गया है this till this week the country as a whole received a rainfall of six hundred sixty three millimetre against the normal of six hundred twenty eight M M. तो यहाँ पे बात हो रही है इस वीक तक अभी तक जो रेनफॉल रिसीव हुई है वो लगभग छह मिलीमीटर हुई है, जो कि पिछले साल इसी टाइम तक केवल 628 मिलीमीटर हुई थी। तो यहाँ पर जो इंक्रीमेंट देखने को मिला है सिक्स परसेंट का, यही कारण है कि इस बार जो खरीफ का शोइंग हुआ है वो काफ़ी अच्छा हुआ है और रिजल्ट में प्रोडक्शन भी अच्छा मिलने वाला है, ये उम्मीद यहाँ पे लगाई जा रही है। तो यहाँ तक हो गया हमारा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, जो कि है पैडी के रिगार्डिंग, पैडी के एकरेज के रिगार्डिंग और उससे कितना प्रोडक्शन इस बार बढ़ने वाला है, ये सारी चीज़ें हमने इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर में जानी। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करना। आज की वीडियो का टारगेट है 150 लाइक्स का। अगर आपकी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और आज का टारगेट पूरा करना। आगे बात करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा हमने टेबल शो किया है जो कि आप देख पा रहे हो, ये 2019-20 का डेटा है, ये 2020-21 का है और डिफरेंस कितना आया है ये यहाँ पे बात की गई है, 2019-20 से कंपेयर किया गया है। राइस में जैसा कि मैंने आपको बताया तो यहाँ पर 11.71% ज़्यादा शोइंग हुई है, प्लांटिंग हुई है राइस की। पल्सेस में भी 6.77% ज़्यादा हुआ है। कोर्ड सीरियल की बात करेंगे तो 4.35% ज़्यादा शोइंग देखने को मिली है। ऑयल सीड की बात करेंगे तो यहाँ पर 14.09% ज़्यादा शोइंग हुई है और यहाँ पे शुगर केन की बात करेंगे तो 1.1% ज़्यादा शोइंग हुई है। तो ये हो गया हमारे खरीफ शोइंग जो कि 21/8 21 अगस्त 2020 तक का डेटा है, जो कि रिसेंट डेटा है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने रिलीज किया है। ठीक है, तो यहाँ पर टोटल यहाँ पे देख पा रहे होगे पिछले साल का जो एरिया शोन था वो था 979.15 लाख हेक्टेयर, जो कि बढ़ के कितना हो गया है 1062.93, मतलब एक हज़ार बासठ दशमलव नौ तीन लाख हेक्टेयर हुआ है, जो कि ओवरऑल अगर हम निकालेंगे तो 8.56 यहाँ पे बोल सकते हो 8.56 लाख हेक्टेयर का यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिला है, परसेंट में, सॉरी 8.56% की बात हो रही है, जो कि पिछले ईयर से अगर कंपेयर करेंगे तो इस बार का जो शोइंग बढ़ा है वो 8.56% बढ़ा है। इतना आपको पता होना चाहिए इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। आगे चलते हैं एक और important current affair. CM Yogi Adityanath launched a NABARD project for development of terracotta artisans in two blocks of Gorakhpur. तो यहाँ पे सीएम योगी आदित्यनाथ ने चेयरमैन, किसकी बात हो रही है, NABARD के चेयरमैन के साथ मिलके एक NABARD प्रोजेक्ट लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में, जो डेवलप करेगा टेराकोटा आर्टिसंस को। जान लेते हैं इसके बारे में। Chief Minister Yogi Adityanath launched a NABARD project for development of terracotta artisans in two block of Gorakhpur. तो यहाँ पर गोरखपुर के दो ब्लॉक्स में एक NABARD प्रोजेक्ट लॉन्च किया है योगी आदित्यनाथ जी ने, जो कि टेराकोटा आर्टिसंस को डेवलप करेगा, उनके विकास के लिए ये जो आपका प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किया गया है। टेराकोटा क्या है कि आपका सेरेमिक जो होता है, सेरेमिक से क्या है, बर्तन बनते हैं, पाइप बनते हैं, बहुत सारे हम लोग घरों में यूज़ होने वाली चीज़ें बनाते हैं, ठीक है, उसी को हम टेराकोटा बोलते हैं। तो उसी की बात हो रही है। तो जो बनाते हैं उनके डेवलपमेंट के लिए ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है। आगे बोला गया है in a meeting with NABARD chairperson G R Chintala. जैसा कि आपको पता है NABARD के जो चेयरमैन हैं जी आर चिंताला जी, उनके साथ एक मीटिंग हुई और लखनऊ में वो दो दिन के विजिट पे आए थे, ठीक है। और Yogi also discuss the various initiative taken up by regulatory body in UP in the aftermath of the COVID nineteen pandemic. तो कोविड नाइन्टीन में जो आपके कुछ इनिशिएटिव लिए गए थे यूपी गवर्नमेंट के द्वारा, उनके बारे में डिस्कस किया गया है, ठीक है। और यहाँ पर जो उनकी विजिट रही है तो उसी विजिट में उन्होंने यहाँ पे इस इंपॉर्टेंट NABARD प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है जो टेराकोटा आर्टिशंस को हेल्प करेगा। आगे यहाँ पे बोला गया है Chintala said if the PM vision of Atmanirbhar Bharat had not be fulfilled it would have to be grounded in UP due to sheer size of state. तो यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत की बात की गई है, मतलब है कि आत्मनिर्भर भारत को अच्छे से हमको ले जाना है और इस पे हमको वर्क करना है। अगर हम वर्क नहीं कर पाए तो हम फेल हो जाएंगे। इसीलिए हमारा जो फोकस है वो क्या है कि आत्मनिर्भर भारत हमको बनाना है, ठीक है, हर कंडीशन में, हर चीज़ पे, ठीक है, किसी भी चीज़ की बात करेंगे, कोई भी एग्रीकल्चर रिलेटेड हो या नॉन एग्रीकल्चर रिलेटेड हो, हमको सेल्फ सफिशिएंट बनना है किसी भी मैटर में। आगे यहाँ पे बात की गई है the chairperson enumerated the steps taken by the bank in UP over the past few month, including formation of 362 FPO, farmer producer organisation. तो यहाँ पे चेयरपर्सन ने बोला है कि हमने यूपी में कई सारे स्टेप्स इस बार उठाए हैं, जिसमें से एक स्टेप यही था कि हमने तीन सौ बासठ एफ पी ओ, फॉर्म, फॉर्म किए हैं, फॉर्मेशन किया है तीन सौ बासठ फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन का यूपी में, और लगभग उनको प्रोवाइड किए हमने एक हज़ार सात सौ तीस करोड़ की लिक्विडिटी प्रदान की है, ठीक है, वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड थर्टी करोड़ की लिक्विडिटी प्रदान की है बैंक्स को। और यहाँ पर उन्होंने स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम भी लॉन्च किए थे, जिनका उद्देश्य था कि जो माइग्रेंट वर्कर आए हैं, ठीक है, अपने अपने स्टेट्स में वापस आए, जैसे यूपी के जो वर्कर्स थे जो बाहर काम करते थे वो दोबारा से वापस आए हैं, तो उनके लिए भी यहाँ पर कुछ उनके लाइवलीहुड के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए भी कुछ स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम लॉन्च किए गए थे, जो कि NABARD बैंक की फंडिंग के थ्रू हुए थे, ठीक है। ये यहाँ पे बात की गई है, जिसमें उन्होंने लगभग 1730 करोड़ रुपए बैंक्स को प्रोवाइड किए थे। आगे यहाँ पे बात हो रही है the bank has also provided financial support to rural infrastructure project. तो यहाँ पर बात हो रही है कि बैंक पहले ही फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करा चुका है जो यूपी के रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं उनके लिए, जिसमें कुछ मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट शामिल थे, जैसे बात करेंगे अर्जुन सहायक, मध्य गंगा और सरयू नहर से रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट थे जिनके लिए ऑलरेडी NABARD फंडिंग कर चुका है, ठीक है। As per the central government plan there will be the additional 1600 FPOs in UP over the coming year. तो आने वाले सालों में अभी एडिशनल 1600 एफपीओ और फॉर्म होंगे आने वाले वर्षों में। ये यहाँ पे बात की गई है जो कि NABARD के चेयरमैन ने अपने स्टेटमेंट में बात की है, ठीक है। तो ये हो गया टेराकोटा आर्टिसंस के डेवलपमेंट के लिए जो कि एक NABARD प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है गोरखपुर के दो ब्लॉक्स में। इतना आपको पता होना चाहिए। NABARD की बात आएगी तो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म जैसे NABARD के चेयरमैन जी आर चिंताला जी हैं, हेडक्वार्टर मुंबई में है, ठीक है। 12 जुलाई 1982 को ये फॉर्म हुआ। तो इतनी सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए इस इंपॉर्टेंट current affairs से, ठीक है। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब बात करेंगे आज के प्यारे से क्वेश्चन पे। उससे पहले बात करेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर के बारे में। तो क्वेश्चन था, the United Nations has declare 2020 as international year of which. तो यहाँ पर बात हो रही थी कि यूएन ने 2020 को कौन सा इंटरनेशनल ईयर डिसाइड किया, तो वो है international year of plant health, जिसको आई वाई पी एच के नाम से हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो प्लांट हेल्थ के लिए 2020 को यूएन ने, यूनाइटेड नेशंस ने डिक्लेयर किया है इंटरनेशनल ईयर, ठीक है। इतना आपको पता होना चाहिए। अब बात करेंगे आज का प्यारा क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है world coconut day is celebrated on which day. तो यहाँ पर बात हो रही है कि वर्ल्ड कोकोनट डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए। अगर आपको आंसर पता है तो मोबाइल उठाइए, टाइप कीजिए आंसर और भेज दीजिए हमारे चैनल पर। हम आपके वैल्यूएबल कमेंट का वेट कर रहे हैं। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करता हूँ सेशन पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।